एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू? ईश्वर का आशीर्वाद होता है। एक चुटकी सिंदूर।
Sponsored by Swarnava jewellers Moti Bazar Mandi. सोने सी चमकाएँ अपनी खूबसूरती।
ओम शांति ओम फ़िल्म का ये डायलॉग काफ़ी हिट हुआ था। अब हिमाचल के किसान बागवान भी एक चुटकी सिंदूर की कीमत से अपनी आजीविका कमा सकते हैं। कहने का मतलब है कि अब हिमाचल में सिंदूर के पौधों की खेती का दौर शुरू हो सकता है और इसकी शुरुआत हमीरपुर से होने जा रही है। दरअसल आयुष विभाग के हमीरपुर जिला स्थित हर्बल गार्डन नेरी में सफलतम तरीके से हिमाचल की आबो हवा में साउथ अमेरिका की बिस्का ओरेलाना प्रजाति के सिंदूर के पौधे के बीज तैयार किए गए हैं। महाराष्ट्र के गोंदिया नामक स्थान से कुछ साल पहले इसके बीज लाकर हर्बल गार्डन में लगाए गए थे और अब मदर प्लांट के बीज से इस साल सिंदूर के चौंतीस पौधे अंकुरित किए गए हैं। भारत में सिंदूर का पौधा नॉर्थ ईस्ट और साउथ के राज्यों में वर्तमान में पाया जाता है। ऐसे में हिमाचल के उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों यानी निचले हिमाचल के जिलों, जिनमें बिलासपुर, हमीरपुर और कांगड़ा शामिल है, इसमें इसकी खेती की संभावनाएँ प्रबल मानी जा रही है। आयुष विभाग के पूर्व में रहे ओएसडी डॉक्टर अशोक शर्मा ने कुछ साल पहले महाराष्ट्र में विभागीय भ्रमण के दौरान गोंदिया नामक स्थान से सिंदूर के ये बीज लाए थे। उन्होंने हमीरपुर हर्बल गार्डन एरिया के तत्कालीन इंचार्ज उज्जवल शर्मा को ये बीज दिए। लंबे समय तक ट्रायल के बाद हिमाचल की आबो हवा में यह बीज अंकुरित होना शुरू हो गया। ऐसे में यदि सरकार इस दिशा में योजनाबद्ध तरीके से किसानों को सिंदूर की खेती से जोड़ने का प्रयास करती है तो खेती प्रधान निचले हिमाचल के जिलों में आमदनी का एक बेहतर ज़रिया लोगों को उपलब्ध होगा। फ़िलहाल गार्डन में इतने पौधे तैयार नहीं हैं कि किसानों को इन्हें वितरित किया जाए, लेकिन भविष्य में अधिक मात्रा में पौधे तैयार होने पर यह किसानों के लिए आसानी से उपलब्ध होंगे। इसमें दो से तीन साल का वक्त लग सकता है। विभाग की तरफ़ से एक पौधे की कीमत पचास रुपए तय की गई है। सिंदूर के पौधे को इसके औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। सुहागिन महिलाओं के लिए तो इसका एक खास महत्व है। मांग भरने से लेकर विभिन्न सौंदर्य प्रसाधनों, लिपस्टिक बनाने, बाल रंगने और नेल पॉलिश आदि में भी सिंदूर का इस्तेमाल होता है।
सर, जो सब ट्रॉपिकल रीजन होता है, जैसे ये हमीरपुर का वातावरण है या बिलासपुर हो गया, कांगड़ा, ऊना के कुछ रीजन्स हैं, तो इनमें जो है ये उपोषण कटिबंधीय रीजन भी बोलते हैं इनको, सब ट्रॉपिकल रीजन। तो इसमें ये मोस्टली जो है ह्यूमिड क्लाइमेट इसको और शेड लविंग प्लांट्स होते हैं, तो इसमें इसको ग्रो किया जाता है। बाकी जो फार्मर्स आते हैं तो उनको हम इसके बारे में टेक्निकल गाइडेंस की इसकी खेती कैसे की जाए, इसकी मिट्टी की क्या रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, इसको सनलाइट जो है वो सनलाइट में उगाना है या शेड में उगाना है, तो इस तरह की जानकारी जो है वो उनको दी जाती है।
सर, जैसे कि मैंने बताया कि जो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स हैं तो उसमें ये मोस्टली उगाया जाता है। तो जो हमारे गर्म वातावरण, जो ह्यूमिड और वार्म एरिया हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट के रीजन है और जो हमारे साउथ इंडिया का रीजन है, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक, इन तरह के इन स्टेट्स में जो है इसकी खेती की जाती है। पर यहाँ पे अगर देखा जाए हिमाचल की हम बात करें तो ये जो गर्म वातावरण है, ये जैसे हमीरपुर हो गया, कांगड़ा, ऊना, बिलासपुर, इन रीजन में जो है वो इसको उगाया जा सकता है।
सिंदूर के पौधे लगा के सिर्फ़ सिंदूर से कमाई नहीं की जा सकती, बल्कि इसके बीज को बेचकर भी किसान कमाई कर सकते हैं। ढाई साल के बाद सिंदूर का पौधा फल देना शुरू कर देता है। पाँच से दस साल की उम्र में यह सर्वाधिक उत्पादन किसान को देता है। इस आयु वर्ग में किसान एक पौधे से एक किलोग्राम से अधिक सिंदूर और 250 से 350 ग्राम तक बीज प्राप्त कर सकता है। मतलब आम के आम और गुटलियों के दाम। अगर आज की बात की जाए तो बाज़ार में सिंदूर की कीमत अधिकतम पाँच सौ रुपए प्रति किलोग्राम है। पौधे में सिंदूर का फल गुच्छे में लगता है और इसके बाद इसे पीसकर सिंदूर बनाया जाता है। सिंदूर निकालने के बाद पौधे से प्राप्त होने वाले बीज को किसान आठ हज़ार रुपए प्रति किलो के हिसाब से बेच सकते हैं। Pole Star Himachal के लिए हमीरपुर से हर्षा शर्मा की रिपोर्ट।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।